हे हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे। सो, इस वक्त के समय चाइनीज सोशल मीडिया में एक हाइपरसोनिक एंटी शिप missile का इमेज पोस्ट किया जा रहा है। जैसा कि आप सभी इस ट्विटर अकाउंट के द्वारा पोस्ट किए गए एक इमेज को देख पा रहे होंगे, जिसमें कि एक एयरक्राफ्ट एक missile को कैरी किए हुए है, जिसे कुछ सोर्सों का मानना है कि ये CHASX-13 जो कि एक हाइपरसोनिक एंटी शिप कैटेगरी का missile है और इस missile को जिस एयरक्राफ्ट से कैरी किया गया है यह एक एच सिक्स के बॉम्बर प्लेन है, जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ missile और बॉम्ब्स को कैरी कर सकता है। कुछ एनालिस्टों का यह भी मानना है कि यह missile वर्ल्ड का लार्जेस्ट एयर लॉन्च missile है, जो कि किसी भी हाई वैल्यू वॉरशिप और बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर को टारगेट करने में पूरी तरह से कैपेबल है। और यह missile जिसमें एच जी वी टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है, जिसे इस missile की रेंज और सर्वाइबिलिटी या डिफेंस के अगेंस्ट और भी बढ़ जाती है। एनालिस्ट का मानना है कि यह missile वाई जे ट्वेल्व या डी एफ ट्वेंटी वन जो कि एक डोंगफेंग सीरीज का एक एंटी शिप बैलिस्टिक missile है, जहां CHASX-13 D F twenty one का extended version air launch missile है, जिसमें हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है, जिसकी रेंज 1500 किलोमीटर से ज़्यादा की हो सकती है। और डी एफ ट्वेंटी वन जिसे CHINA ने अगस्त 26 को टेस्ट फायर किया था। हालांकि CHINA और चाइनीज मीडिया की तरफ से अभी तक इस missile को लेकर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई है। अब हम बात करें bharat और अन्य देशों की इस हाइपरसोनिक एंटी शिप missile की, तो रसिया ऑलरेडी जिरकोन नामक एक missile का टेस्ट फायर कर चुका है, जिसकी रेंज 450 किलोमीटर तक के टारगेट को मार्क 8 तक की मैक्सिमम स्पीड से स्ट्राइक करने में पूरी तरह से कैपेबल है। अब अगर बात करें यूएसए की, तो अभी भी यूएस हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी के अंडर डेवलपमेंट फेज पे है। अब हम लोग बात करें हमारे प्यारे bharat की, तो india ऑलरेडी हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी को अचीव कर चुका है, जहां india ने एच एस टी डी व्हीकल को दो बार टेस्ट कर चुका है, पर india ने अभी तक कोई हाइपरसोनिक एंटी शिप missile बनाई नहीं है। हालांकि india अभी ब्रह्मोस टू जो कि india रसिया के द्वारा हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी में डेवलप किया जा रहा है, जो कि जिरकोन missile की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होने की संभावना है। तो आखिर CHINA पहले हाइपरसोनिक एंटी शिप missile पर ही क्यों डेवलपमेंट कर रही है? जैसा कि CHINA अपने South china sea को लेकर सीरियस रहना चाहता है, क्योंकि यूएस नेवी ने कई नेवल एक्सरसाइज जापान के साथ कर चुकी है और india china अग्रेशन के बाद यूएस ने अपने तीन नेवल शिप जैसे कि एयरक्राफ्ट कैरियर और डिस्ट्रॉय भी डिप्लॉय कर चुका है, जिस कारण से CHINA South china sea को लेकर सीरियस रहना चाहता है। सो आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वन्दे मातरम्।